Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे respiratory acidosis के बारे में कि एक्चुअल में respiratory acidosis क्या होता है, respiratory acidosis के क्या क्या Causes होते हैं और respiratory acidosis के कंडीशन में पेशेंट में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, कैसे इसको डायग्नोस किया जाता है और इसमें क्या ट्रीटमेंट क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है, सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल और डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ये समझते हैं कि एक्चुअल में respiratory acidosis क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर हम respiratory acidosis की बात करें तो जो respiratory acidosis होता है ये एक मेडिकल कंडीशन होती है। एक्चुअली respiratory respiratory acidosis के कंडीशन में होता क्या है, elevated partial pressure of carbon dioxide in the blood resulting in a decrease in pH below the normal range of 7.35 to 7.45। Actually होता क्या है, respiratory acidosis के कंडीशन में जो हमारे बॉडी के अंदर जो ब्लड होता है, इस ब्लड के अंदर जो partial pressure of carbon dioxide होता है, जिसको शॉर्ट में PaCO2 बोलते हैं, ये जो हमारे ब्लड के अंदर जो partial pressure of carbon dioxide होता है यानी PaCO2 जो होता है, ये एलिवेट हो जाता है, मतलब इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, जब हमारे बॉडी के ब्लड के अंदर PaCO2 यानी partial pressure of carbon dioxide का लेवल एलिवेट हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, तब उसको हम लोग क्या बोलते हैं, respiratory acidosis बोलते हैं। अब यहाँ पर होता क्या है कि जब हमारे ब्लड के अंदर यहाँ पर जब हमारे ब्लड के अंदर PaCO2 का लेवल इंक्रीज होता है तब उसके कारण क्या होता है, जो हमारे ब्लड का पीएच होता है वो डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, resulting in a decrease in pH below the normal range of 7.35 to 7.45। जो हमारे ब्लड का नॉर्मल पीएच होता है वो कितना होता है, 7.35 टू 7.45। ठीक है, ये जो पीएच होता है हमारे बॉडी का नॉर्मल, इससे डिक्रीज हो जाता है, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं respiratory acidosis. नेक्स्ट यहाँ पर बात ये आती है कि भाई respiratory acidosis क्यों होता है, कारण क्या है। दोस्तों यहाँ पर दो मेन कारण हैं। एक तो इम्पेयर्ड वेंटिलेशन, जब हमारे ब्लड हमारे बॉडी के अंदर जो वेंटिलेशन है ये इम्पेयर हो जाता है, यानी हमारे बॉडी के अंदर जो एयर का आदान प्रदान हो रहा है वो गड़बड़ हो जाता है, तब उसकी वजह से यहाँ पर respiratory acidosis देखने को मिलता है। ठीक है, दूसरा कारण है कि inadequate removal of CO2 from the body. जब हमारे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड का रिमूवल नहीं प्रॉपर अमाउंट में हो पाता है तब उस कंडीशन में भी हमारे बॉडी के अंदर जो partial pressure of carbon dioxide होता है ये इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। ठीक है, दो मेन कारण है, एक तो अगर वेंटिलेशन इम्पेयर हो गया है तो उस कंडीशन में, या फिर इनएडिक्वेट अमाउंट में हमारे बॉडी से सी ओ टू रिमूव हो रही है तब उस कंडीशन में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पर कॉजेज़ की, यानी कि इटियोलॉजी की, कि भाई रिस्पिरेटरी जो एसिडोसिस है क्यों होता है, क्या क्या इसके कारण हैं। तो इसमें इसका जो फर्स्ट कॉज है वो है हाइपर हाइपोवेंटिलेशन। दोस्तों हाइपोवेंटिलेशन में क्या होता है, जो पर्सन की ब्रीथिंग होती है वो सैलो हो जाती है। जो पर्सन की ब्रीथिंग होती है, जो पेशेंट की ब्रीथिंग होती है वो सैलो हो जाती है और स्लो हो जाती है, ठीक है। जब पर्सन की जो ब्रीथिंग है वो स्लो हो जाती है या फिर सैलो हो जाती है या फिर ब्रीथिंग रेट कम हो जाता है, तब उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोवेंटिलेशन बोलते हैं। हाइपोवेंटिलेशन में क्या होता है, जो हमारे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्रॉपर अमाउंट में बॉडी से बाहर नहीं निकल पाती है, ठीक है। एडिक्वेट अमाउंट में बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकल पाती है जब किसी पेशेंट को हाइपोवेंटिलेशन होता है, ठीक है। तो हाइपोवेंटिलेशन के कारण यहाँ पर पेशेंट को respiratory acidosis देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है लंग डिजीज। मान लीजिए किसी पेशेंट को कोई लंग डिजीज है, ठीक है, लंग डिजीज कोई भी हो सकती है, जैसे कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज हो सकती है जिसको शॉर्ट में सीओपीडी बोलते हैं, या फिर पेशेंट को निमोनिया हो सकता है, या फिर किसी पर्सन को अगर अस्थमा हुआ है। तो अगर किसी भी टाइप की रिस्पिरेटरी कोई डिजीज़ है, रिस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर respiratory acidosis देखने को मिलता है। क्योंकि होता क्या है, जब जब भी कोई रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर बॉडी के अंदर होता है तब जो हमारे बॉडी का जो वेंटिलेशन है, जो एयर का आदान प्रदान है, वो इम्पेयर हो जाता है, जिसकी वजह से respiratory acidosis देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है न्यूरोमास्कुलर डिसऑर्डर। अगर कोई ऐसा इंडिविजुअल है, कोई ऐसा पर्सन है जिसमें कोई न्यूरोमास्कुलर डिसऑर्डर है, न्यूरोमास्कुलर डिसऑर्डर का मतलब नर्व और मसल्स से रिलेटेड, ठीक है, न्यूरो का मतलब नर्व और मसल्स का मतलब मसल्स। तो यहाँ पर अगर कोई नर्व और मसल्स यानी न्यूरोमास्कुलर डिसऑर्डर है तो उसकी वजह से भी यहाँ पर respiratory acidosis देखने को मिलता है। क्योंकि होता क्या है, condition affecting the nerves and muscles involve the breathing. हमारे बॉडी में जो कई सारी ऐसी मसल्स होती हैं जो ब्रीथिंग में इन्वॉल्व होती हैं, ठीक है, जिनका ब्रीथिंग करवाने में बहुत ही बड़ा रोल होता है, ठीक है, और वो अगर मसल्स प्रॉपर काम नहीं कर रही हैं तो उसकी वजह से जो हमारा वेंटिलेशन होता है वो अफेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो कॉज है वो है use drugs to suppress breathing. Use drugs to suppress breathing.
मतलब यहाँ पर कई सारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जो कि ब्रीथिंग को सप्रेस कर देते हैं, ठीक है। कई सारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जो रिस्पिरेटरी सिस्टम को डिप्रेस कर देते हैं, सप्रेस कर देते हैं, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर respiratory acidosis देखने को मिलेगा। सिंपल सी बात है कि अगर अगर यहाँ पर रिस्पिरेटरी सिस्टम सप्रेस हो जाता है तो जो वेंटिलेशन है वो लो हो जाता है, ठीक है। हाइपोवेंटिलेशन पेशेंट को हो जाता है और respiratory acidosis जैसी प्रॉब्लम देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं हम क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की, यानी कि सिम्टम्स की, कि भाई यहाँ पर respiratory acidosis के कंडीशन में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम। कई सारे ऐसे प्रॉब्लम्स होती हैं जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड देखने को मिलती हैं, जैसे कि पेशेंट में कंफ्यूजन रहेगा, लेथार्जी रहेगा, ठीक है। लेथार्जी का मतलब पेशेंट को फटीग रहेगा, ठीक है, वीकनेस रहेगी और पेशेंट में ड्राउजीनेस रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर पेशेंट में कुछ रिस्पिरेटरी सिम्टम्स देखने को मिलेंगी, जैसे कि पेशेंट को डिस्पीनिया देखने को मिलेगा, मतलब शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ पेशेंट में होगा और पेशेंट में हाइपोवेंटिलेशन देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो सिम्टम है वो है आपका कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेटेड। तो कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम से रिलेटेड देखने को मिलती हैं, जैसे कि टैकीकार्डिया। अब पेशेंट में क्या होगा, जो पेशेंट की जो हार्ट बीट है वो इंक्रीज हो जाएगी, रैपिड हार्ट बीट हो जाएगी। ओके, और यहाँ पर पेशेंट में अरिदमिया भी देखने को मिलेगा, जो पेशेंट की रिदम है वो गड़बड़ हो सकती है। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ अदर सिम्टम्स अदर सिम्टम देखने को मिलेंगे, जैसे कि पेशेंट में हेडेक देखने को मिल सकता है, ठीक है, वार्म फ्लश्ड स्किन देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर ये कुछ सिम्टम्स हैं जो आपको respiratory acidosis के कंडीशन में देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर हम डायग्नोस्टिक टेस्ट की कि भाई अगर किसी पेशेंट को respiratory acidosis हुआ है तो आप उसको कैसे डायग्नोस करोगे, कैसे पता लगाओगे। तो यहाँ पर मेन दो टेस्ट होते हैं, एक तो है आर्टेरियल ब्लड गैस टेस्ट, दूसरा serum electrolyte test. Arterial blood gas test का मतलब शॉर्ट में जिसको एबीजी बोलते हैं। एबीजी टेस्ट में क्या होता है, जो हमारे ब्लड का पीएच होता है और जो ऑक्सीजन का लेवल होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल होता है, बाइकार्बोनेट का लेवल होता है, ये सारी चीज़ें जो है एबीजी टेस्ट में पता चल जाती हैं, ठीक है। तो जब हम एबीजी टेस्ट करवाएंगे तो उसमें हम ब्लड के पीएच को मेज़र करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन यानी कि पी ए ओ टू, हम ऑक्सीजन के लेवल को चेक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर partial pressure of carbon dioxide यानी कि पी ए सी ओ टू, ये सारी चीज़ें जो है हम ब्लड पी ब्लड पीएच जब हम टेस्ट करवाएंगे तो उसमें हमको पता लग जाएंगी, ठीक है। तो जब आप एबीजी टेस्ट करवाएंगे तो आपको यहाँ पर जो partial pressure of carbon dioxide है यानी जो पी ए सी ओ टू है ये इंक्रीज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो टेस्ट है वो है आपका सीरम इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट। दोस्तों सीरम इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट से हमें क्या पता चलेगा, जो हमारे ब्लड के अंदर जो इलेक्ट्रोलाइट्स का लेवल है वो पता लग जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पर और हम पेशेंट का पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट करवा सकते हैं, ठीक है। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट में क्या होता है, जो हमारे लंग्स होती हैं उनकी कैपेसिटी, उनकी ब्रीथिंग कैपेसिटी, ये सारी चीज़ें पता लग जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम ईसीजी करवा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब भी हमारे बॉडी के अंदर पीएच लेवल गड़बड़ होता है तो उसकी वजह से यहाँ पर अरिथमिया जैसी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो हार्ट के कंडीशन को असेस करने के लिए यहाँ पर हम पेशेंट में ईसीजी करवा सकते हैं। लास्ट में बात करते हैं हम यहाँ पर मैनेजमेंट की कि भाई हम किसी पेशेंट को अगर respiratory acidosis हुआ है तो उसको क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे, एड्रेस अंडरलाइंग कॉजेज। अब भाई जिस वजह से, जिस कारण जिस कारण से हो रहा है पेशेंट को respiratory acidosis, उसको हम एड्रेस करेंगे, यानी आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद उसका ट्रीटमेंट करेंगे। जैसे कि treat the primary condition causing hypoventilation. दोस्तों हाइपोवेंटिलेशन ही एक ऐसा कॉज है जो कि respiratory acidosis को कॉज करता है, तो रिस्पिरे जो हाइपोवेंटिलेशन है इसको ट्रीट करना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, वेंटिलेटरी सपोर्ट। हम पेशेंट को वेंटिलेटरी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं, मतलब पेशेंट को वेंटिलेटर पर लेंगे और पेशेंट को वेंटिलेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। Mechanical ventilator ventilation to assist और control breathing to severe cases. Severe case में क्या होता है, हम पेशेंट को वेंटिलेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ऑक्सीजन थेरेपी, हम पेशेंट को ऑक्सीजन थेरेपी दे सकते हैं क्योंकि बॉडी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल इंक्रीज हो जाता है और ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, ठीक है। तो ऑक्सीजन के लेवल को मेंटेन करने के लिए यहाँ पर हम पेशेंट को ऑक्सीजन थेरेपी दे देंगे, ठीक है। To improve oxygenation and reduce the respiratory drive. तो ऑक्सीजनेशन मतलब यहाँ पर पेशेंट के बॉडी के अंदर ऑक्सीजन के लेवल को हम मेंटेन करेंगे, इसलिए हम लोग क्या देंगे, ऑक्सीजन थेरेपी देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर मेडिकेशंस, हम यहाँ पर कई सारी मेडिकेशंस भी प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे कि ब्रोंकियोडायलेटर्स। दोस्तों जो ब्रोंकियोडायलेटर्स होते हैं ये ड्रग्स क्या करते हैं, ब्रोंकियोल्स को डायलेट कर देते हैं, यानी कि जो एयरवे होता है उसको, उसके जो एयरवे होता है उसको चौड़ा कर देते हैं, वाइड कर देते हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है पेशेंट की ब्रीथिंग इंप्रूव हो जाती है, ठीक है, ब्रोंकियोल्स को डायलेट कर देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम पेशेंट को reversible agent for drug induced respiratory depress, ऐसे ड्रग्स को अवॉइड करना है जो रिस्पिरेटरी डिप्रेस कॉज करते हैं या फिर रिस्पिरेटरी सिस्टम को सप्रेस करते हैं, ऐसे ड्रग्स को अवॉइड करना है। नेक्स्ट यहाँ पर monitor and correct electrolyte imbalance, अगर बॉडी के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स का इम्बैलेंस हुआ है तो उस इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को मेंटेन करना है, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को मेंटेन करना है। स्पेशली यहाँ पर जो पोटेशियम होता है, पोटेशियम का लेवल गड़बड़ हो जाता है जब पेशेंट को respiratory acidosis होता है, ठीक है। तो ये था मैनेजमेंट। आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसे ही लेक्चर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको देखने को मिलते रहते हैं। और, और अगर आप पीडीएफ नोट्स चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, वहाँ से इस पीडीएफ नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, so thank you so much for the watching.